कुछ नास लोगवार करता है आज हम क्या पढ़ेगे क्या पढ़ेंगे आज हमें आज हम पढ़ेंगे चेप्तर थ्रग क्या पढ़ेंगे चेप्तर थैग जिसका क्या नेम है क्या नेम है जिसका नेम है मात्राए क्या नेम है जिसका नेम है मात्राए क्या नेम है मात्राए ओके बिचो तो आजम पढ़ेंगे मात्राओं के बारे में तो मात्रा किसको कहते हैं किसको कहते हैं वेंजनों के साथ सवरों के लिखे जाने वाले चिनों को मात्रा कहते हैं वेंजनों के साथ सवरों के लिखे जाने वाले चिनों को क्या कहते हैं मात्रा कहते हैं क्या करते हैं वेंजनों के साथ सवरों के लिखे जाने वाले चिनों को मात्रा कहते हैं जैसे पत्ता, एनएख, मचली, न्रिप, हीरें तो यह क्या है इन सब्दों के क्या लगे हुई है इन सब्दों के मात्रा ये लगे हो मात्रा ये किसकी लगती है किसकी लगती है मात्रा ए मात्रा ए शवरो की लगती है किसके लगती है मात्रा ए किसकी लगती है मात्रा ए शवरो की लगती है सुवर की क्या लगती है सुवर की मात्रा लगती है किसके लगती है वेजनों के लगती है किसके लगती है वेंजनोंके लगती है किसके लगती है शालों की लगती है किसके लगती है शोरों की लगती है इसके लगती है वेंजनों के लगती है ओके जैसे यह क्या है ए स्वर है क्या है स्वर जिसकी क्या नहीं होती जिसकी कोई मात्रा नहीं होती है क्या नहीं होती मात्रा नहीं होती फिर भी क्या होता है वेंजन कै वेंजन कै में क्या जुड़ होता है जब हम इनको स्पी करते हैं तभी किस की धवनी आती है के ए की धवनी आती है जब हम इसको राइट करते हैं इसके लिए हम ए को हटाते हैं तो क्या लगता है नीचे इसके हलन्त लगता है क्या लगता है हलन्त लगता है क्या तो शड़ क्या होगा कमल क्या होगा कमल यह के आ की मात्रा क्या है आ की मात्रा यह क्या है कै नीचे क्या लगा हुए है यह क्या हो गया का का काला क्या हो गया काला यह कह ए, यह कह छोटी ए की मात्रा, यह कह कह, कह कह कि क्या लगे लिए, छोटी ए की मात्रा, तो क्या हो गया, क्या हो गया, की, क्या हो गया, की, तो आगे नेम क्या हो गया, किशान, क्या हो गया, किशान, यह कह बड़ी, यह कह बड़ी की मात्रा, तो कहा कि क्या लगी हुई है बड़ी की मात्रा क्या लगी हुई है बड़ी की मात्रा तो क्या हो गया खील क्या हो गया खील यह क्या है उ यह किसकी मात्रा है उ की यह क्या लगा हुई है क्या के नीचे हैला एंत और यह आगे क्या लगी हुई है खोटे मातला चछोटे मातला और जालática ऊंत्रत कंसे क्या हो गया कुत किते हैं केसे अ मतले तब चैलो कित्ता ये केसे यह की मातला किते उंत्रत करें करीं हमीर सब्सक्천स की जाए मि Willi a-o, a-o, a-a-a, a-a, a-c-a-c-a-a e, a-c-a, a-c-a-c-a-c-a-c-a आई की मात्रा तो कह की क्या लगी हुए आई की मात्रा तो क्या हो गया कही लाज कही लाज यह कह ओ यह कह ओ की मात्रा यह कह कह क्या क्या लगी हुए ओ की मात्रा तो यह क्या हो गया को को यहले को यहल क्या हो गया को यहले को यहल कि के आओ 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 मात्रा किसको कहते हैं वेंजनों के साथ सवरों के लिखे जाने वाले निश्चित चिन को मात्रा कहते हैं मात्रा कहते हैं यह किसकी मात्रा है एह की मात्रा यह कै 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 का कै के निचे क्या लिखे हुई है हलन, कह, काक, विशे, रह के साथ, उ, छोटे हुआ, बड़े, उ, की मात्रा, उसके आगे, पीछे है तुआ, उसके नीचे नहीं लगती, बल्कि कहां लगती है, रह के साथ, उसके बीच में लगती है, कहां लगती है, रह के साथ, उसके बीच में लगती है, रह के साथ, उ, उ, की मात्रा, उसके आगे, पीछे, तुआ, उपर, नीचे नहीं लगती, बल्कि कहां लगती है, रह के साथ, उसके बीच में लगती है, कहां लगती है, उ, की मात्रा, रह के, बीच में लगती है, कहां लगती है, बीच इसमें लगती है जैसे रेऊ, रू, रुकना, गुरू, रूची, रेऊ, रू, रू, अम्रूद, रूमाल, रूमाल, तो यह किसकी मात्रा है? किसकी मात्रा है? उकी मात्रा, वेज़नों के साथ सवरों के लिके जाने वाले इंचिनों को हम क्या कहते हैं? इचिनों को मात्रा कहते हैं, क्या कहते हैं, मात्रा कहते हैं, रहे के साथ उप है, उप की मात्रा उसके आगे पीछे या उपर नीचे नहीं लगती, बल्कि रहे के साथ कहां लगती है, रहे के साथ बीच में लगती है, लगता है, बीज में लगती है, ओपर या निचे नहीं लगती है, कहां लगती है? मात्रा है किसको कहते हैं? बेंजनों के साद्ध सवरों के हक Pier HIV के लिखे जाने वाले इन चिनों को हम क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं क्या कहते हैं मात्रा कहते हैं रेंजनों के साथ सवरों के लिखे जाने वाले इन जिनों को हमें मात्रा कहते हैं रेंजनों के साथ उपए उपकी मात्रा उसके आगे पीछे या उपर नीचे नहीं लगती हैं गहां लगती हैं तो आज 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 क्या करोगे जो यह जिए चिप्टर है क्या नेम है इसका मात्रा है क्या नेम है मात्रा है इसको अच्छे से पढ़ोगे और अच्छे से समझोगे इन नेमों के भी क्या लगी लिए मात्रा लगी है इसके किसकी लगी है आ की मातरा, ए की मातरा, मझली, बढ़ी की मातरा, नीप, नी की मातरा, हीरन, छोटी ए की मातरा तो आज आपको क्या करना है इस चेप्न को अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से समझना है क्या करोगे इस चेप्न को अच्छे से पढ़ोगे और अच्छे से समझोगे ओके ओके बच्चो आज के लिए इतना ही गाफिया आज आप इस चेप्टर को अच्छे से पढ़ोगे और अच्छे से समझोगे ओके ओके थांक्यू बच्चो